लो जनाब, इस लेक्चर में हम बड़ा ही आसान बना के data structures के ऊपर काम करने वाले हैं। Python की data structures कौन कौन सी होती हैं मैंने लिखनी है और आपको समझ आ जानी है, क्योंकि मैंने पहले भी पढ़ाया है। And that's my way of teaching, एक चीज को रिपीट करवाना ताकि आपको याद हो जाए और साथ में हल्की सी एडवांसमेंट बता देनी। डेटा स्ट्रक्चर के साथ साथ जो चीज हम आज देखने वाले हैं आप इस लेक्चर में, that is also called data structure भी, एंड डेटा स्ट्रक्चर के साथ साथ indexing. Indexing क्या होती है, ठीक है, दोनों चीजें आपको इकट्ठे बताने वाला हूं। ओके, अब यहां पे सबसे पहले हम क्या करते हैं, डिफाइन करते हैं अ लिस्ट। हाँ जी, आ जाओ जरा, आपको खाने में क्या चीज पसंद है? मैं यहां पे लिखता हूं फूड इक्वल टू, लिस्ट बनानी है हमने खानों की। बताएं जी क्या चीज पसंद है आपको खाने में? मुझे पसंद है दही भल्ले, दही बड़े भी बोलते हैं हम, भल्ले बोलते हैं भाई। बिरयानी, मुझे दाल भी पसंद है, दाल बाय द वे आज खाई है। समोसे किसे पसंद है? अच्छा, फिर टिक्कियां किसे पसंद है? शामी लिख देता हूं। पालक पनीर, ठीक है, समझ आ गई यहाँ पे? ओके, इतनी बहुत है भाई, पहले मुंह में पानी आ रहा है। ऊपर से इटली में मैं रह के आया हूँ, लास्ट टाइम जब मैं पढ़ा रहा था उस वक्त पास्ते वास्ते पढ़ाता था, अब जर्मनी में है तो यहाँ पे खुद ही ज्यादातर पका रहे होते हैं, तो इस वजह से ये चीजें लिख रहे हैं। बाय द वे, ये लिस्ट ऑफ व्हाट, ये किस चीज की लिस्ट है? लिस्ट ऑफ उन फूड ना कभी कोई भी, वही बात हुई ना। ये डेटा टाइप कौन सी है? डेटा टाइप है स्ट्रिंग, डेटा स्ट्रक्चर का नाम है list. Point to be noted. Data type ये जो लिस्ट के अंदर है ये है डेटा टाइप, ठीक है। ये जो हमने पूरा बनाया है ये है डेटा स्ट्रक्चर, और हम पढ़े हैं डेटा स्ट्रक्चर। पहला डेटा स्ट्रक्चर है लिस्ट, ठीक है, लिस्ट को पढ़ रहे हैं हम, तो यहां पे मैं लिख देता हूं लिस्ट, और ये हम पढ़ रहे हैं डेटा स्ट्रक्चर।
data structures, ठीक है। ये कमेंट्स हैं जो मैं कर रहा हूँ बाय द वे। तो ये मैंने लिस्ट बनाई है, इसको प्रिंट करते हैं। प्रिंट फूड, फूड की एक लिस्ट को प्रिंट करते हैं। ये वही लिस्ट है कि आप बाहर जा रहे हैं, घर में मेहमान आ रहे हैं, आपके घर वाले आपको लिस्ट लिखवा रहे हैं, यार दही भल्ले ले आना, आप ऐसा करो बिरयानी ले आना, दाल ले आना, समोसे ले आना, शामी ले आना, पालक पनीर ले आना। यहीं से मुझे एक जोक याद आया, अगर आप कहते हैं तो सुना देता हूँ, जिन्हें तुसी उकताए बैठे हैं। तो एक ना ऐसे जो घर में छोटा होता है ना, बाहर चीजें लेने भेज देते हैं उसको बेचारे को, हफ्ते इतवार को भी दही मंगवा रहे होते हैं, कभी कुछ कभी कुछ कभी कुछ। वो उसको मिल जाता है एक चिराग, चिराग रगड़दा है तो विचों निकल आंदा है जिन, जिन निकलदा है तो जिन कहंदा जो हुक्म मेरे आका। वो बंदा सत्या खपिया हुंदा है घरों। जिन कहंदा जो हुक्म मेरे आका, कहंदा जा यार इत्थे ਵੱਡੀ ਸਾਰੀ ਇੱਕ ਕੋਠੀ ਬਣਾ ਦੇ, ਇੱਧਰਲੀ ਸਾਈਡ ਤੇ ਇੰਜ ਕਰਕੇ ਲਸ਼ ਪਸ਼ ਗੱਡੀਆਂ ਖੜੀਆਂ ਕਰ ਦੇ। ਤਾਂ ਉਹ ਪੰਜ ਸੱਤ ਵੱਡੇ ਵੱਡੇ ਕੰਮ ਦੱਸਦਾ ਹੈ। ਉਹ ਜਿੰਨ ਹੁੰਦਾ ਐਡਾ ਕੀ, ਕਹਿੰਦਾ, ਕਹਿੰਦਾ ਮੇਰੇ ਆਕਾ ਜਿੱਡਾ ਕਿ ਮੇਰਾ ਸਾਈਜ਼ ਹੈ, ਮੇਰੇ ਕੋਲ ਦਹੀਂ ਦੁਹੀਂ ਮੰਗਾ ਲਓ, ਵੱਡੇ ਕੰਮ ਨਹੀਂ ਮੇਰੇ ਕੋਲ ਹੋਣੇ। मिसाल के तौर पे वो जो जिन है ना, उस, वो उसको कहता है कि जितना मेरा साइज है ना, मेरे से दही वगैरह मंगवा ले, मेरे से बड़े काम नहीं होने। सो यहाँ पे बाय द वे वैसे मुझे वो, अ, जोक याद आ गया, मैंने कहा तुम सुना दूंगा, जिनको ठंडा लगा है उनकी अपनी मर्जी by the way, but just to make you refresh a little bit, क्योंकि आई एम फ्रॉम फैसलाबाद, तो मैं ਤੁਹਾਨੂੰ ਪਹਿਲੇ ਦੱਸਿਆ ਸੀ ਕਿ ਇੰਜ ਦਾ ਕੰਮ ਹੁੰਦਾ ਰਹਿਣਾ। तो अगर पंजाबी किसी को समझ नहीं आती, मैं कोशिश करूंगा urdu में ट्रांसलेट करने की, लेकिन वो ठंडी पड़ जाती है फिर। सो हमने यहाँ पे इसको प्रिंट किया, प्रिंट किया तो जी हमारे पास ये दही भल्ले आ गए, बिरयानी आ गई, दाल आ गई, समोसे आ गए, शामी आ गई, पालक पनीर आ गई। वो अक्सर औकात बसों में चढ़ते हैं ना कि लो बाजी भालू बनेगा, शेर बनेगा, चीता बनेगा, हाथी बनेगा, बिल्ली बनेगी। ये वही हमने लिस्ट बना दी है, दही भल्ले बनेंगे, बिरयानी बनेगी, दाल बनेगी, समोसे बनेंगे, शामी बनेगी, पालक पनीर बनेगी, ठीक है। तो हमने फूड की लिस्ट को प्रिंट कर दिया। अब आपको मैं एक सीक्वेंस पढ़ाने लगा हूं यहीं पे, होपफुली आप समझ जाएंगे, अगर नहीं समझेंगे तो मैं समझा के साह लेना है। दही भल्ले, बिरयानी, दाल, समोसे, शामी, पालक पनीर, ये कितनी चीजें हैं टोटल जी? एक, दो, तीन, चार, पांच, छह, ठीक है। अगर मैं इनके ऊपर लिखूं एक, दो, तीन, चार, पांच, छह, तो छह चीजें बन गई। एज ए ह्यूमन हम एक के एक से गिनती स्टार्ट करते हैं। Python का दिमाग थोड़ा जा हिलिया है, इसका दिमाग थोड़ा सा हिला है, ये जीरो से स्टार्ट करता है, zero, one, two, three, four, five, हैं टोटल छह ही, लेकिन ये जीरो से गिनना स्टार्ट करेगा। जीरो का मतलब जो सबसे पहली पोजीशन पे है चीज। इसी चीज को हम इंडेक्स बोलते हैं। दही भल्ले का इंडेक्स क्या हो गया?
जीरो इंडेक्स पे दही बल्ले हैं, वन पे बिरयानी है, टू पे दाल है, थ्री पे समोसे हैं, फोर पे शामी है, फाइव पे पालक पनीर है। ठीक है, इसको बोलते हैं इंडेक्स। अब आप मुझे बताएंगे कि इंडेक्स की समझ आ गई आपको बाय द वे या नहीं आई? अभी भी आ गई है। आप अब क्या करेंगे, इंडेक्स को प्रिंट करके देखेंगे। इंडेक्सिंग आपको भूलनी नहीं चाहिए। Python कहां से गिनती स्टार्ट करता है? जीरो से। जिसको ये चीज भूल गई ना, आप यकीन माने आगे data science में बड़े मसले होने वाले हैं। ठीक है, अब मैं क्या करता हूं, मैं यहां पे प्रिंट करता हूं, फूड को ही प्रिंट करता हूं, but now I will provide an index. Index कैसे लिखा जाता है? एक स्क्वायर ब्रैकेट ओपन की जाती है, स्क्वायर ब्रैकेट के अंदर बताया जाता है कि कितने नंबर इन इंडेक्स की बात करनी है हमने। हाँ जी, अगर मैं वन यहां पे लिखता हूं तो मेरे पास क्या प्रिंट हो गया आएगा नीचे? अब लेट्स डू इट, बिरयानी आ रही है। क्यों? क्योंकि Python दही भल्ले को, दही बड़े इसको जो बोलते हैं वो भी, वो जीरो पे गिन रहा है। तो अगर हम जीरो लिखें यहां पे तो मेरे पास क्या आएगा? लुक, दही भल्ले। इंडेक्स की समझ आ गई? अच्छा, अगर मैं माइनस वन लिखूं तो क्या होगा? पालक पनीर। उल्टे हाथ से गिनती शुरू हो गई। अब मैथमेटिक्स का बेसिक रूल इसके अंदर इन्वॉल्व है। क्या जीरो के साथ माइनस लिखा जा सकता है? जीरो के साथ माइनस नहीं होता, इस वजह से उल्टे हाथ से गिनती माइनस वन से स्टार्ट होनी है। आगे समझ? परेशान तो नहीं होगे कि इधरों जीरो क्यों आ रहा है, इधर से क्यों नहीं माइनस, क्यों नहीं जीरो आ रहा? तो अगर मैं इधर से स्टार्ट करूं minus one, minus two, minus three पे क्या आएगा? समोसे, चटनी के बगैर। ठीक है, समझ आ गई बात की? अब अगर मैं माइनस सिक्स करूं तो क्या आएगा? दही बड़े। अगर मैं माइनस सेवन कर दूं तो क्या होगा? एरर, कि सत नंबर इंडेक्स ही नहीं है भाई, किधर घूम रहे हो? So this is how you can tackle index. Index index की जमा क्या होती है? इंडिसेस। ठीक है, अब यहीं पे मैं अगर ये जो बिरयानी है इसको चिकन पुलाव में चेंज करना चाहता हूं, क्योंकि घर ਚੋਂ किसी को बनाने नहीं आती बिरयानी, उनको चिकन पुलाव आता है। तो कैसे चेंज करेंगे देखिएगा। मैंने यहां पे लिखना है फूड, और जो हमारी फूड की फर्स्ट इंडेक्स पे चीज आ रही थी उसको इक्वल टू करके यहां पे चिकन पुलाव आ गया। समझ आई बात की? वो जो अपडेट हम कर रहे थे, यानी कि यहां पे फूड की वन पे था हमारे पास बिरयानी, हमने कहा सिर्फ ये वाली चीज चेंज करनी है, हम सारा फूड नहीं चेंज कर रहे। फूड के अंदर पहले इंडेक्स पे जो चीज है उसको इसके साथ अपडेट कर रहे हैं। अब हम क्या करते हैं, दोबारा से फूड को प्रिंट करते हैं, फूड के वन को। अब आप देखिएगा पहले प्रिंट होगा कुछ और, फिर कुछ और। ये जी पहले दही भल्ले और ये सारा कुछ प्रिंट हो रहा है, आंसरिंग टू दिस थिंग। जैसे हम फूड के वन को प्रिंट किया, पहले वो आ रही थी बिरयानी, हमने क्योंकि इसे अपडेट कर दिया, अब हमारे पास आ रहा है चिकन पुलाव। कोई मुश्किल बात तो नहीं है। अब चीज चेक कीजिएगा, अगर मैं एंड पे फूड पूरे का पूरा प्रिंट करूं तो यहां पे आप चेक करें, अब जो डेटा सेट है वो अपडेट हो गया। यही चीज मैं आपको पिछले लेक्चर में बता रहा था कि वेरिएबल जैसे जैसे आगे आप जाते जाएंगे और उसको चेंज कोई कर रहे हैं तो लास्ट वाली जो लाइन होगी वो वाला वेरिएबल अपडेटेड आपको मिलेगा। ठीक है, अगर मैं इसको निकाल देता हूं, चिकन पुलाव निकल गया, अब चेक करें दही भल्ले वैसे के वैसे रहे, बिरयानी भी सारा कुछ भी, यहाँ पे भी बिरयानी है, यहाँ पे भी बिरयानी है, यहाँ पे भी बिरयानी है, कोई चेंज नहीं आई। मैं जैसे इसको कमेंट इन करता हूं, लुक जनाब चिकन पुलाव आ गया। सो इस तरीके से हम छोटी छोटी चीजों के साथ खेलेंगे based on the indexes, indices. ठीक है, ओके, यहां तक क्लियर हो गया जी। ठीक है, दूसरी चीज जो हमारे पास, लिस्ट ज्यादा इंपॉर्टेंट है बाय द वे, बहुत इंपॉर्टेंट है लिस्ट data science के अंदर, तो इस वजह से इस, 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 इसकी स्ट्रक्चर को आप याद रखिएगा। अब मैं सभी को कर रहा हूं comment out. Reason behind that, we are going to the next one which is tuples. सबसे पहले हम टुपल बनाते हैं, इसको कुछ भी कह सकते हैं। एक टुपल दो चीजों का हम बनाते हैं, फॉर एग्जांपल कोऑर्डिनेट्स का। कोऑर्डिनेट्स कोई भी हो सकते हैं। मैं यहां पे कहता हूं कि जी 4.21 कॉमा 9.29, ये दो कोऑर्डिनेट्स का हम टुपल बना रहे हैं, दो चीजों का टुपल बन गया। इसको प्रिंट भी कर सकते हैं आप सेम उसी तरीके से कोऑर्डिनेट्स की बेस पे, और ये आपके सामने इस तरीके से टुपल आ जाएगा। ठीक है, ये प्रिंट हो गया, आ गया। ये अक्सर औकात यूज होता है एक्स और वाई की वैल्यू पे। अगर आप इसका नंबर वन इंडेक्स को प्रिंट करें तो क्या आएगा हमारे पास? स्ट्रिंग, आपको लिस्ट का पता है ना, तो यहां पे क्या प्रिंट होगा हमारे पास?
9.29। अगर मैं जीरो लिखूं यहाँ पे तो 4.21। ठीक है, समझ आ गई? ये इसी तरीके से चीजें चलती रहेंगी। ओके जी, टुपल की समझ आ गई, कोई मसला तो नहीं इसमें? अब सेट की तरफ चलते हैं। तीसरा सेट रखते हैं, फिर चौथे dictionary देखेंगे। तीसरा है जी सेट। मैं इसको ऊपर वाले को भी कमेंट आउट करता हूं ताकि हम सेट को प्रॉपर वे में देख सकें। मैं यहां पे कहता हूं इसे फूड सेट या फ्रूट सेट कर लेते हैं। Fruit set is equal to, आपको पता है करली यानी कि दरमियानी ब्रैकेट्स में आती हैं ये चीजें, और दरमियानी ब्रैकेट में अगर आप फूड को देखें तो मैं सेम वही चीजें उठा के ले आता हूं ऊपर से। ठीक है, ये हमारे पास आ गया सेट। मैं इसको प्रिंट करता हूं, ये हमारे पास पूरे का पूरा सेट आ गया। ठीक है, चीजें वही हैं लेकिन सेट एक डिफरेंट डेटा स्ट्रक्चर है, लिस्ट एक डिफरेंट डेटा स्ट्रक्चर है। ठीक है, अब आपके पास क्वेश्चन ये है, आपने जब डेफिनेशंस बनानी है तो आपने ये भी देखना है कि सेट और लिस्ट में फर्क क्या है, और बड़ा अजीब किस्म का फर्क है। एक को आप म्यूट कर सकते, म्यूटेट कर सकते हैं, दूसरे को नहीं कर सकते। यानी कि जैसे हमने वहां पे चीजें चेंज की थी, क्या हम सेट में कर सकते हैं या नहीं, ये आपने देखना है। ठीक है, जब आप इसको देखेंगे तो आपको समझ आ जाएगी। अच्छा, इसके अंदर हम एक आइटम डालना चाहते हैं और एक और आइटम ऐड करना चाहते हैं फ्रूट सेट में, तो हम वो कैसे करेंगे? Fruit set dot set add, let me see, नहीं डॉट ऐड है, नॉट सेट ऐड, ऐड करेंगे और इसके अंदर इसको मैंने फूड करना था, बाय द वे ये फ्रूट लिखा गया, सॉरी फॉर दैट, सेंस नहीं बन रही थी उसकी, फ्रूट और होते हैं, फूड और होता है। फूड के अंदर ये मैं ऐड कर रहा हूँ। फूड सेट के अंदर हम ऑरेंज नहीं, इसके अंदर हम करते हैं पकोड़े, पकोड़ा कर लेते हैं। ठीक है, फूड सेट ऐड करते हैं और हम इसको दोबारा से प्रिंट करते हैं एंड में। ले जनाब, इसके अंदर हमारे पास पकोड़ा ऐड हो गया यहाँ पे। ठीक है, जहां पे पी आ रहा था हमारे पास, तो पकोड़ा हमने ऐड कर दिया। We can also add a lot of other things इसके अंदर, and then we can see के सेट किस तरीके से काम करता है। ठीक है, अब चौथी जो हमारी आइटम है दैट इज कॉल्ड, क्या होती है जी चौथी आइटम? Dictionary.
डिक्शनरी देखते हैं। आपको पता है मैंने पिछले लेक्चर में भी आपको बताया था, लेकिन यहाँ पे हम इस पे बात करते हैं डिफरेंट वे में। हम एक डिक्शनरी डिफाइन करते हैं कुछ इस तरीके से। कारों को काफी लोगों को शौक होगा मेरे ख्याल से, कार्स जो होती हैं, सॉरी, यस, हमने एक डिक्शनरी बनाई है, ठीक है। ब्रांड का नाम हमने रख दिया है फोर्ड, मॉडल रख दिया मस्तांग, और ईयर है हमारा 1964 का मॉडल, ठीक है। अब आप गौर कर रहे होंगे वैल्यू में सिर्फ इंटीजर नहीं स्ट्रिंग भी आ सकती है। समझ आई बात की? मतलब ये वैल्यू में स्ट्रिंग भी आ सकती है, ठीक है। ब्रांड नेम क्या है जी? फोर्ड। मॉडल नेम क्या है? मस्तांग। ईयर क्या है? 1964। तो ये हमारे पास हो गई है एक डिक्शनरी। अगर हम प्रिंट करें कार को तो हमारे पास क्या आएगा? यू विल सी नाउ। इसी तरीके से हमारे पास ये पूरी की पूरी डिक्शनरी प्रिंट होके आ जाएगी। और डिक्शनरी के अंदर जो डेटा सेट होता है उसको हम सेपरेटली व्यू कर सकते हैं। जैसा कि मैं चाहता हूं कि प्रिंट करूं, क्या चीज प्रिंट करनी है? कार के अंदर सिर्फ और सिर्फ कार का ब्रांड। तो मैं यहां पे ब्रांड लिखूंगा, बजाय इसके कि मुझे इंडेक्स देना पड़े, मैं यहां पे इंडेक्स का नाम दूंगा जो हमारी की है उसकी। मैं ब्रांड लिखूंगा तो ये मेरे पास इसका ब्रांड आ जाएगा, यानी कि फोर्ड ब्रांड है। तो इंडेक्स का प्रॉपर अगर नाम हो तो उसको हम कहते हैं की, यानी कि डिक्शनरी के अंदर बेसिकली। और अगर मैं ब्रांड की बजाय मॉडल को प्रिंट करना चाहता हूं तो मेरे पास मस्टैंग इसका आंसर आएगा, क्योंकि ठीक है, क्योंकि इसकी ये वैल्यू है। ईयर लिखूंगा तो मुझे मेरे पास उसका 1964 आ जाएगा। So this is how you can see a dictionary. यहां तक क्लियर हो गया आपको? अब अगर आपने ईयर को चेंज करना है, फॉर एग्जांपल मैं यहां पे चेंज करता हूं कार के अंदर ईयर को, कौन सा रखें जी? 2023 कर देते हैं। अब चेक कीजिएगा, पूरी की पूरी डिक्शनरी में चेंज हो गया वो। तो इसमें हम कैसे चेंज करते हैं? With the name of that key, सही है। सो डिक्शनरी इस तरीके से काम करती है। अब आपकी जो असाइनमेंट है आज की वो है difference between data structures in Python.
आपने एक टेबल बनाना है उनका, सिमिलैरिटीज एंड कंपैरिजंस का। कोई बड़ी बात तो नहीं है ना, कोई मुश्किल तो नहीं है ना ये काम? अगर मुश्किल है तो आप मुझे बता सकते हैं। होपफुली ये इजी होगा आपके लिए। मैं आपको एक एग्जांपल दे देता हूँ ताकि आप परेशान ना हो कि करना क्या है हमने। सिर्फ एक एग्जांपल छोटी सी आपको दिखा देता हूँ, जस्ट गिव मी वन सेकेंड। आपने इस तरीके से असाइनमेंट बनानी है। ये मैं आपको एक हिंट दे रहा हूँ ताकि आपको पता चले असाइनमेंट्स बनती कैसे हैं। जस्ट गिव मी वन सेकेंड। ये यहाँ डेटा स्ट्रक्चर की टाइप है list, tuple, set and dictionary, ठीक है। यहाँ पे ऑर्डर्ड अगर कोई चीज है वो है लिस्ट और टुपल। सेट ऑर्डर नहीं होते, अनऑर्डर्ड आइटम होती है। ऑर्डर का मतलब होता है तरतीब के साथ रखना, डिसेंडिंग या असेंडिंग ऑर्डर। डिक्शनरी भी ऑर्डर्ड नहीं होती, लेकिन लेटर ऑन के अंदर ऑर्डर्ड हो रही है। ती, तीन इशारिया सात तक Python में ये ऑर्डर्ड नहीं थी, but later on it's an ordered item. Mutability क्या है? जब हम चेंज कर रहे थे ना डिफरेंट वैल्यूज को, इसको म्यूटेबल बोलते हैं। म्यूटेशन का पता है ना आपको, किसी चीज का चेंज हो जाना, एक डेटा सेट जिस तरीके से था हम उसको चेंज कर रहे हैं, तो लिस्ट और सेट एंड डिक्शनरी के अंदर चेंजेस हो सकती हैं, ठीक है। डुप्लीकेट आइटम्स किसके अंदर आ सकती हैं? लिस्ट के अंदर भी आ सकती हैं, tuples के अंदर भी, सेट के अंदर डुप्लीकेट आइटम नहीं आ सकती, सही है। और हमारे पास अब की मस्ट बी यूनिक होने चाहिए, वैल्यूज डुप्लीकेट हो सकती हैं, यानी कि दो बंदों की एज डुप्लीकेट हो सकती है, नाम नहीं डुप्लीकेट हो सकते। समझ आई बात की? मतलब अगर एक अहमद है उसकी एज बीस साल है, दूसरा भी अहमद है उसकी भी बीस साल है, तो उसने कहना ये डुप्लीकेट आइटम होगी, ये we can not add this thing. लेकिन अहमद, मोहम्मद अहमद और अहमद महमूद दोनों में फर्क होगा। समझ आई बात की? इसी तरीके से एक्सेस किस तरीके से कर सकते हैं आप? इंडेक्स के थ्रू लिस्ट को एक्सेस कर सकते हैं, टुपल के, टुपल को कर सकते हैं, सेट को नहीं कर सकते इंडेक्स के थ्रू। ये इन्होंने यहाँ पे बोला कि एप्लीकेबल नहीं, but we check that we can do it in a way अगर हमारे पास डिफरेंट किस्म के सेट्स मौजूद हों। लेटर ऑन कीज को हम कर सकते हैं, ठीक है, कीज का इंडेक्स निकाल सकते हैं। तो ये इस तरीके से डिफरेंस है आपके सामने। ये छोटी सी असाइनमेंट मैंने आपको दिया, but you have to define it in a way कि आपको समझ आए। बेशक urdu में लिख दें, आपको समझ आनी चाहिए, ठीक है। ये छोटी सी असाइनमेंट है, होपफुली आपको समझ आ गई होगी ऑर्डर क्या होता है, म्यूटेबिलिटी क्या होती है, डुप्लीकेट आइटम्स क्या होती है, एक्सेस क्या होती है। And this is how you run this example. And at the end आपके पास डेटा स्ट्रक्चर की जो चार मेजर टाइप्स हैं वो आपको समझ आ गई होंगी। अगर आपको लगता है कि ये इजी वे है सीखने का तो प्लीज मुझे जरूर बताएं, क्योंकि जाहिर बात है मैं आप लोगों के बताने पे आगे आपको पढ़ा रहा हूँ। इफ यू थिंक कि I should change the way of teaching या मुझे कुछ और इसमें एडिशन करनी चाहिए एग्जाम्पल्स को लेके या बाकी चीजों को लेके, just let me know in the chat now and then हम आगे मूव करते हैं। लाइक करना ना भूलें बाय द वे।